हेलो फ्रेंड, आज हम लोग इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे Blood culture का एक बहुत ही important technique aseptic blood collection. अगर किसी पेशेंट का ब्लड में इन्फेक्शन हो जाता है बैक्टीरिया या फंजाई की वजह से, यानी कि सस्पेक्टेड सेप्टिसेमिया और बैक्टीरेमिया अगर आपको डायग्नोस करना है तो आप Blood culture recommend करते हैं। और Blood culture के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट जो स्टेप है वो है आपका blood sample collection for the culture. ये वीडियो जो है फ्लेबोटोमिस्ट के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो आइए देखते हैं step by step blood collection का क्या-क्या मेथड है। तो सबसे पहला जो आपका स्टेप है वो है आपका ready to blood collection kit है। Blood collection kit में आपका सबसे पहले आपका कलेक्टिंग वायल होना चाहिए जिसमें आप सैंपल लेते हैं, Blood culture बॉटल जिसको आप कहते हैं। उसके बाद निडल हो, सिरिंज हो, और अगर आप विंग ब्लड कलेक्शन सेट का इस्तेमाल करते हैं जिसको कि हम लोग बटरफ्लाई कलेक्शन सेट कहते हैं, वो होने चाहिए। आपका ग्लव्स होना चाहिए। हैंड को सैनिटाइज करने के लिए 70% इथाइल अल्कोहल का इस्तेमाल करेंगे, वो होना चाहिए। और उसके बाद आप सैंपल जब आप कलेक्ट करने का किट अरेंज कर लिए हैं तो आप हैंड वॉश करें वाटर से, और अच्छे से हैंड वॉश करने के बाद आप उसको ड्राई करें, हैंड को ड्राई करें। ड्राई करने के बाद आप ग्लव्स पहन लें before the start of sample collection. Always maintain aseptic condition. Next है आपका prior to use of culture vial you should examine the turbidity and possible contamination of the culture vial. यानी कि अगर टर्बिडिटी आपको शो कर रहा है कल्चर वायल में तो आप उसको रिजेक्ट करेंगे, दूसरा फ्रेश वायल लेंगे। और अगर आपको कोई भी सस्पेक्टेड है कंटामिनेशन का तो भी आप न्यू वायल लेंगे फॉर सैंपल कलेक्शन। नेक्स्ट है उसके बाद चेक the expiry date. आपका वायल का एक्सपायरी डेट आप देख लेंगे जिसमें आपको सैंपल लेना है। अगर एक्सपायर हो गया है तो आप उस वायल को डिस्कार्ड करेंगे। कभी भी एक्सपायरी डेट का वायल में आप सैंपल कलेक्ट नहीं करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है आपका कल्चर बॉटल जो आप यूज कर रहे हैं तो bottle should be clearly labelled including patient identification, यानी कि पेशेंट का जो आपका एज है, पेशेंट का नेम, एड्रेस, ये सब उस पर मेंशन होना चाहिए। आपका डेट ऑफ कलेक्शन क्या है, कब आपने सैंपल लिया है और उसका टाइम, ये सब कल्चर वायल के ऊपर मेंशन होना चाहिए।
नेक्स्ट है आपका remove the plastic flip cap from the culture bottle. जो कल्चर वायल है उसके ऊपर फ्लिप कैप जो है आप उसको रिमूव करेंगे, then फिर उसको डिसइनफेक्ट करेंगे। जो कल्चर वायल का फ्लैप आप हटाएँगे तो उसके सेप्टम को आप डिसइनफेक्ट करेंगे 70% आइसोप्रोपाइल या 2% टिंचर आयोडीन के साथ, ताकि कोई भी अगर पॉसिबल कंटामिनेशन अगर सरफेस पे हो तो वो रिमूव हो जाए। Then फिर क्या है आपका carefully disinfect the skin using an appropriate disinfectant. जहाँ से आपको सैंपल लेना है पेशेंट का, उस स्किन को आप केयरफुली डिसइनफेक्ट करेंगे। यहाँ पे भी 70% आइसोप्रोपाइल अल्कोहल का इस्तेमाल करेंगे या टिंचर आयोडीन 2%। तो आपका जो सैंपल कलेक्टिंग सरफेस है पेशेंट का स्किन का, उसको आप जब आप डिसइनफेक्ट करते हैं तो सस्पेक्टेड कंटामिनेशन जो है आप उसको आप रिमूव करते हैं। नेक्स्ट है आपका sample should be drawn from the vein, यानी कि पेशेंट के वेन से आपको सैंपल कलेक्ट करना है। इसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे विंग ब्लड कलेक्शन सेट, जिसको कि हम लोग बटरफ्लाई कलेक्शन सेट कहते हैं। बटरफ्लाई कलेक्शन सेट में आपका सेफ्टी कैप होता है, कनेक्टर होता है, ट्यूब होता है, स्टॉपर होता है जहाँ से कि आप सैंपल को रेगुलेट करते हैं, विंग होता है और नीडल होता है। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि जो आपका सेफ्टी कैप है उसको चेक कर लेंगे, then needle को पेशेंट के वेन में इंसर्ट करते हैं। नीडल को वेन में इंसर्ट करने के बाद जो सेफ्टी कैप है उसको ब्लड कलेक्शन वायल के ऊपर फिक्स करेंगे और सैंपल जब बॉटल में आने लगेगा तो हम लोग वॉल्यूम को मॉनिटर करेंगे, क्योंकि जो आपका सैंपल होना चाहिए Blood culture के लिए फॉर एडल्ट केस में 10 एम एल आपका सैंपल ब्लड कलेक्टिंग वायल में आने चाहिए और पेडियाट्रिक्स का है तो 4 एम एल तक है। तो इसको हम लोग बॉटल में जो लेबलिंग किया हुआ रहता है वहाँ पे वॉच करते हैं। अगर 10 एम एल तक एक्स्ट्रा ऐड हो गया तो वहाँ पे जा कर के स्टॉपर से स्टॉप करेंगे, और अगर पेडियाट्रिक्स है तो 4 एम एल होने पे स्टॉपर पे जा कर के ब्लड के फ्लो को स्टॉप करते हैं। Now blood for neonates, अगर नियोनेट्स के लिए सैंपल कलेक्ट करना है तो आप इसका ध्यान रखते हैं कि सैंपल जो है आपका पेरिफेरल जो वेन है वहाँ से कलेक्ट करेंगे, ना कि अम्बिलिकल when से। और यहाँ पे अगर स्मॉल अमाउंट ऑफ ब्लड आपको आ रहा है नियोनेट से तो आप सैंपल को बाईफेजिक कल्चर मीडियम में इंक्यूबेट करते हैं।
Now sample collect in a tube. अगर Blood culture के लिए आपके पास कंडीशन है कि वायल में आप कलेक्ट नहीं कर रहे हैं तो आप EDTA tube का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे स्टेराइल सिरिंज और निडल का इस्तेमाल करेंगे। और अगर एडल्ट के केस के लिए आपको सैंपल लेना है तो 10 एम एल हम कलेक्ट करेंगे और पेडियाट्रिक्स है तो 4 एम एल। और यहाँ पे हमको ध्यान देना है कि ब्लड जब आप EDTA में ले लेते हैं तो उसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ट्यूब में ब्लड सैंपल कलेक्ट करने के लिए भी हम लोग यहाँ पे वैक्यूटेनर का इस्तेमाल करेंगे, यानी कि नीडल को वेन में इंसर्ट करने के बाद 5 एम एल का आपका EDTA tube है वो दो ट्यूब लेंगे। पहला ट्यूब में सैंपल 5 एम एल होने के बाद फिर वैक्यूटेनर के कैप में सेकेंड ट्यूब लगा के 5 एम एल कलेक्ट करते हैं। और यहाँ पे ध्यान देना है कि ब्लड जो है वो क्लॉट ना करे, क्योंकि अगर ब्लड क्लॉट कर जाता है तो जो बैक्टीरिया है वो क्लॉट में। नेक्स्ट है आपका ट्रांसपोर्ट द इनोकुलेटेड बॉटल, यानी कि सैंपल कलेक्ट होने के बाद आपको ट्रांसपोर्ट करना है जो आपका वायल है या आपने सैंपल जो कलेक्ट किया है माइक्रोबायोलॉजी लेबोरेटरी में as soon as possible. CLSI के जो गाइडलाइन है उसके हिसाब से विद इन टू आवर ये सैंपल आपको लेबोरेटरी तक पहुंचा देना है। और अगर आपको टाइम थोड़ा ज़्यादा लग रहा है तो रूम टेम्परेचर पे ही आप इसको होल्ड करेंगे। किसी भी कंडीशन में आप ब्लड को आइस बॉक्स में स्टोर नहीं करेंगे। Now discard the sample collecting accessories, जिसमें आपका विंग कलेक्टिंग सेट है उसको आप शार्प कंटेनर में डिस्कार्ड करेंगे। उसके बाद आपका जो पंक्चर साइट है जहां से आपने ब्लड कलेक्ट किया है उसको अप्रोप्रिएट ड्रेसिंग करेंगे। Then remove the gloves and wash the hand. Then transport the sample to microbiology laboratory as soon as possible, because any delay in testing the inoculated bottle may potentially lead to increase risk of false negative. अगर आप डिले करते हैं तो फॉल्स नेगेटिव के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो जितना जल्दी हो सके आप लेबोरेटरी को सैंपल सबमिट करेंगे। Thank you for watching my YouTube channel. Thank you.